हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BANKING CAREER पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, आप न्यू कैंडिडेट हैं, अभी अभी आप बैंक एग्जाम, इंश्योरेंस एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन स्टार्ट किए हैं। बैंक एग्जाम की बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एग्जाम हो गया, आईबीपीएस के अंदर एग्जाम जितने सारे होते हैं, LIC का एग्जाम होता है या अदर इंश्योरेंस का एग्जाम होता है। अगर आप इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सभी के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट एडवाइस है। सबसे पहले दोस्तों, एनआरए सीईटी को लेकर के आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो है चिंतित हैं। मैं आप सभी को क्लियर कर दूं कि एनआरए सीईटी एग्जाम जो है मिड ऑफ 2022 से स्टार्ट होगा। उसके पहले जो है आप सभी को state bank of India clerk का एग्जाम और भी जो है कुछ बैंकों का एग्ज़ाम आपको देखने को मिलेगा और LIC का जो है आप सभी को एग्ज़ाम देखने को मिलेगा, जैसे कि LIC ADO हो गया, LIC जो है असिस्टेंट हो गया, LIC double O journalist हो गया। ये तीनों एग्जाम में से आपको जो है एटलीस्ट जो है टू एग्जाम देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप सब लोग जो है अभी से अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, एनआरए सीईटी को लेकर के चिंता मत कीजिए। एनआरए सीईटी का जो है डिटेल आना अभी बाकी है, उसमें जो है बैंक एग्जाम, एसएससी और रेलवे तीनों एग्जाम को मिलाकर के जो है एक सिंगल एग्जाम होगा, तो उसमें जो है काफ़ी टाइम लगेगा। अभी आप जो है अपना फोकस जो है रेगुलर पैटर्न पर जो है रखिए। आप अभी से अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो आपको 100% आपके एग्जाम में जो है सफलता मिलेगा। आप बिगनर हैं, अभी अभी आप प्रिपरेशन स्टार्ट किए हैं, अभी अभी आपका ग्रेजुएशन हुआ है, तो मैं आप सभी को एडवाइस करूंगा कि आप सब लोग जो है Unacademy का बैंक Plus Subscription लीजिए। अभी जो है ऑफर भी चल रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आप अपना कोड जो है UK10, याद रखिएगा UK10 कोड आप यूज करके आप सब्सक्रिप्शन लीजिए। वेबसाइट पे जाइए या कहीं भी आप जाइए, UK10 कोड आप यूज करके सब्सक्रिप्शन लीजिए। एक साल के लिए जो है आप सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। बेसिक से एडवांस लेवल का सभी जो है कोर्सेज वहां पर आपको कराया जाएगा, सभी टॉपिक जो है कराया जाएगा। आप आराम से जो है आपका एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। अच्छे टीचर हैं, इंडिया के टॉप एडुकेटर हैं, तो मैं आप सभी को जो है एडवाइस करूंगा। बाकी आप जिस कोर्सेज के थ्रू चाहें वो जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको जो है Unacademy एडवाइस करूंगा। आप Unacademy पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। डेली मैं आप सभी के लिए करंट अफेयर का टॉपिक जो है लेकर के आता हूं, उसका भी डिटेल जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं। बाकी कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं आप सभी को एडवाइस करूंगा। एसबीआई को लेकर के, LIC को लेकर के या किसी भी एग्जाम को लेकर के मैं आप सभी को गाइड करूंगा। Thank you so much my dear student, God bless you all.